हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है जनवरी की बारह तारीख, शाम के पाँच बजे हैं। टेरिस पे आई हुई हूँ। पिछले चार दिनों से हमारे यहाँ बारिश हो रही है, आप छत की हालत देख सकते हैं और सीजनल प्लांट की हालत भी ख़राब हो रही है। ये गेंदा के प्लांट है, तीसरी बार इसमें फ्लावरिंग चल रही है, इसलिए मैंने इन प्लांट्स को अंदर नहीं किया है। अब इनका सीज़न भी चला जाएगा और जिनको बचना होगा वो बच जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि काफ़ी हार्ड वर्क हो जाता है अंदर बाहर करना। और पिटूनिया के प्लांट को भी मैंने अंदर नहीं किया है बहुत सारे प्लांट्स को। तो सर्दियों की जो बारिश होती है वो हमारे विंटर प्लांट के लिए ख़राब हो जाता है, नुकसान पहुंचाता है और पानी भर जाते हैं, फ्लावर्स फिर ख़राब हो जाते हैं, फंगस का अटैक होता है और प्लांट भी धीरे धीरे से ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। तो क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, प्रकृति के आगे हमारा ज़ोर नहीं चलता। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ रिपोर्टिंग। दो महीने पहले, लगभग दो ढाई महीने पहले मैंने जो कटिंग लगाई थी परमानेंट प्लांट की, उनके प्लांट्स तैयार हो गए हैं और मौसम भी काफ़ी अच्छा चल रहा है उन प्लांट्स की रिपोर्टिंग के लिए। तो उनकी मैं आज रिपोर्टिंग कर दूँगी। लगभग मेरे छः प्लांट तैयार हैं, वैसे तो बहुत सारे तैयार हैं, लेकिन आज मैं छः प्लांट की रिपोर्टिंग करूँगी। इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें कौन कौन सा प्लांट है हमारा जो तैयार हो गया है कटिंग से, और आप भी उनकी कटिंग लगाकर उनके प्लांट्स बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो आज मैं उन, उन्हीं सारे प्लांट्स की रिपोर्टिंग करूँगी। उससे पहले थोड़े से मेरे गार्डन की हालत देख लीजिए, विंटर में किस तरह से चल रहे हैं। परमानेंट प्लांट तो बहुत ही अच्छे से हैं, लेकिन जो सीजनल प्लांट होते हैं हमारे, जो विंटर फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, उनकी हालत ख़राब हो जाती है बारिश में। और यहाँ पर सारे मेरे गुलाब के कलेक्शन हैं। गुलाब तो बहुत अच्छे से चल रहे हैं, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। उनको ज़्यादा नुकसान नहीं होता, उनको नुकसान ही नहीं होता बारिश के पानी से, क्योंकि परमानेंट प्लांट होता है गुलाब। और सारे ये हाइब्रिड गुलाब हैं यहाँ पर और बहुत अच्छे से इनमें ग्रोथ हो रही है। देखिए यहाँ पर भी बहुत खूबसूरत, और इस तरफ भी आप देख सकते हैं बर्ड्स काफ़ी बने हुए हैं, नए नए ग्रोथ चल रहे हैं, गुलाब में नई पत्तियाँ आ रही हैं। ये देखिए सारे रेड कलर की पत्तियाँ निकल रही हैं, काफ़ी सारे कलियाँ भी बन रही है। स्प्रिंग सीजन में तो बहुत अच्छे से ब्लूमिंग करेगा गुलाब का प्लांट। और चलिए फिर हम अपने कटिंग के बक्से की ओर चलते हैं। और ये हमारा पेंटास भी बहुत अच्छा लग रहा है इनको बारिश का पानी। और यहाँ पर रबर प्लांट में मैंने कुछ सीड डाल दिए थे, अडेनियम के सीड डाल दिए थे और पता नहीं और क्या-क्या सीड मैंने डाल दिया था, मैं भूल गई हूँ। तो वो सारे जर्मिनेट हो रहे हैं बारिश का पानी जैसे ही इनको मिल रहा है तो। और ये मेरा फाइकस का प्लांट है, इसको भी मैंने टेरिस पे शिफ्ट कर दिया था। और तो इधर भी सारे प्लांट्स मेरे रखे हुए हैं। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है फ्रेंड्स सारा चीज़ शेयर करने में, तो पेशेंस के साथ वीडियो देखा करें और लाइक ज़रूर किया करें पसंद आता है तो, और सब्सक्राइब तो कर ही दिया करें फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल पर न्यू होते हैं तो। आपके सब्सक्राइब करने से हमें थोड़ा सा और अच्छा करने की प्रोत्साहन, प्रेरणा कहें मिल जाती है। और यहाँ पर डहलिया के भी प्लांट आप देख रहे हैं, सारे प्लांट बहुत अच्छे से चल रहे हैं, लेकिन जो फूल हैं वो ख़राब हो रहे हैं। तीन चार फ्लावर्स को मैंने कट करके हटा भी दिया था डहलिया के। तो चलिए हम अपने कटिंग के बक्सा की ओर चलते हैं। ये देखिए, ये गुड़हल है हाइब्रिड, येलो कलर का फ्लावर आता है। इसमें बीच में जो रेड कलर के डॉट होते हैं, बहुत बड़ा साइज़ का जो फ्लावर आता है वही प्लांट है ये। और यहाँ पर तीन चार एक्जोरा के प्लांट भी लगे हुए हैं और निकालते हैं। अभी तो मिट्टी बहुत गीली है और मैंने रेत में लगाया था, रेत का मिश्रण था ये, ऊपर से मैंने मिट्टी डाल दिया था उसके बाद, और एकदम गीली हो चुकी है ये जो रेत और मिट्टी का मिश्रण है वो, तो आसानी से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और एक हाथ से मैं वीडियो शूट कर रही हूँ तो थोड़ा सा आ, मुझे निकालने में परेशानी हो रही है, तो कोई बात नहीं, धीरे से हम निकालते हैं। और इसकी कटिंग मैंने अक्टूबर के फर्स्ट वीक में लगाया था, अक्टूबर या सितंबर के लास्ट वीक में मैंने इनकी कटिंग लगाई थी। आप लोग से शेयर भी किया था इनका वीडियो, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और देखिए ये इतने सारे देख रहे हैं फ्रेंड्स, और ये जो बड़ा सा रूट किसका है मुझे देखना पड़ेगा। बहुत सारे जब हम कटिंग ग्रो करते हैं तो यही दिक्कत होता है निकालने में। ये देखिए कितना बड़ा सा रूट्स है, ये किसका रूट्स है पता नहीं। इसमें प्राइड ऑफ इंडिया भी लगा हुआ है एक प्लांट, तो हो सकता है उसी का होगा, क्योंकि उसी की रूट्स बहुत गहराई तक जाती है, क्योंकि बहुत बड़ा पेड़ बनता है वो प्राइड ऑफ इंडिया। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये उसी की रूट्स है, देख रहे हैं। और इसका प्लांट दिखाती हूँ, ये देखिए, ये इस तरह से होता है, सावनी भी बोलते हैं, और सावन के महीने में ये फ्लावरिंग करता है। तो आने वाले सावन के महीने में ये मेरे गार्डन में फ्लावरिंग करेगा, क्योंकि अभी इनके पास पाँच छः महीने का टाइम है तो बारिश आने में। और ये गुड़हल है, ये हाइब्रिड गुड़हल है, आप रूट्स देख सकते हैं। लगभग ढाई महीने हो रहा है, दो ढाई महीने, और दो ढाई महीने में इसकी रूट्स कितनी अच्छे से बन गई है। तो अक्टूबर का महीना भी बढ़िया होता है कटिंग्स लगाने के लिए। जो हमारे परमानेंट प्लांट होते हैं उनकी कटिंग आप अक्टूबर के महीने में भी लगा सकते हैं। वैसे तो कटिंग हमें बारह महीने लगानी चाहिए। और यहाँ पर एक्जोरा है, ये जो छोटे पत्ते वाला आप देख रहे हैं ये वाइट वाला एक्जोरा है, ड्रॉफ वैरायटी का। मेरे पास तीन एक्जोरा के प्लांट हैं, ड्रॉफ, तीनों ही ड्रॉफ वैरायटी के हैं, रेड, वाइट और पिंक। तो ये वाइट वाला है, देख रहे हैं। इसके जो फूल होते हैं बहुत छोटे-छोटे होते हैं बंचेस में। आपने आ, मेरे वीडियो में देखा भी होगा एक्जोरा के फूल। और ये देखिए इसमें भी काफ़ी बढ़िया रूट्स बनी हुई है, आप देख सकते हैं। तो रेत में कटिंग हम जब लगाते हैं तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है हमें। ये देखिए फ्रेंड्स, ये तो इन प्लांट्स की मैं आज रिपोर्टिंग करूँगी। मौसम बहुत बढ़िया चल रहा है रिपोर्टिंग के लिए, जो परमानेंट प्लांट की रिपोर्टिंग है उनके लिए। और अभी आने वाले दो तीन दिनों तक भी हमारे यहाँ बारिश की संभावना बनी हुई है तो एक दो दिन इनको और सेट होने में अच्छा मौसम मिल जाएगा, इसलिए ऐसा सोचकर मैं इन प्लांट्स को निकाल रही हूँ कटिंग को। देखिए, इसकी भी रूट्स आप देख सकते हैं, कितने अच्छे से बने हुए हैं। तो कटिंग लगाते रहें फ्रेंड्स, रेत में या फिर हाफ़ पार्ट सैंड या हाफ़ पार्ट मिट्टी मिलाकर भी आप कटिंग लगा सकते हैं। ऊपर से मैंने मिट्टी डाल दिया था, नीचे तो पूरा रेत है इसमें, जो कटिंग का बक्सा है ये, थर्माकोल का बक्सा है ये, जो इलेक्ट्रिक सामान आते हैं। देखिए एक गुड़हल वहाँ पर भी है, वो भी रेडी हो चुका है, लेकिन मैं अभी उनको नहीं निकालूँगी। एक और गुड़हल, ये देखिए दो गुड़हल है यहाँ पर, दोनों के प्लांट तैयार हो गए हैं, तो इनको भी मैं कभी रिपोर्ट कर दूँगी। और एक ये हमारा एक्जोरा का और है, ये यहाँ पर यहाँ पर दो एक्जोरा और हैं। ये पिंक वाला लग रहा है मुझे, इसका पत्ता देखिए आप थोड़ा सा अलग है, तो ये पिंक कलर का है। और ये वाला भी, ये देखिए ये भी पिंक कलर का ही है, इसका पत्ता भी थोड़ा सा अलग है, दोनों के पत्ते सेम हैं। तो पिंक और वाइट एक्जोरा के ये प्लांट बन गए मेरे। और मैंने बारिश में भी इनकी कटिंग लगाई हुई थी, उनको मैंने पहले रिपोर्ट कर दिया, तो बहुत सारे मेरे पास तैयार हो गए हैं एक्जोरा के प्लांट। और इसकी भी रूट्स आप देख सकते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी बढ़िया रूट्स डेवलप हुए हैं। और परमानेंट प्लांट ही हमारा साथ नहीं छोड़ता फ्रेंड्स, इसलिए मैं ज़्यादातर परमानेंट प्लांट अपने गार्डन में ऐड करती हूँ। सीजनल प्लांट भी लगाती हूँ, लेकिन मुझे सीजनल प्लांट लेने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। नर्सरी है नहीं हमारे यहाँ, तो बाहर से जो भैया आते हैं नर्सरी वाले, उन्हीं के पास मुझे लेना पड़ता है। तो अपनी शौक़ के लिए मैं सीजनल प्लांट लेती हूँ। वैसे मेरा जो मुझे सबसे जो अच्छा लगता है वो परमानेंट प्लांट अच्छा लगता है फ्लावरिंग के लिए। तो ये इसको मैं हटा दूँगी, मुझे पॉली बैग की ज़रूरत है, इसलिए इस जो टोरेनिया का प्लांट लगा हुआ है उसको हटा देती हूँ और इसी में मैं लगाऊंगी। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसको लगा दूँगी मैं। अब आपको मैं लगा के दिखाऊंगी, क्योंकि एक हाथ से तो रिपोर्टिंग होगा नहीं। और ये देखिए, ये हमारा वाइट एक्जोरा बहुत सुंदर, इसकी रूट्स इतनी अच्छी से डेवलप हुई है। और आने वाले हमारे आ, समर सीजन में इसमें फ्लावरिंग भी हो जाएगी। आप लोग से शेयर भी करूंगी मैं इसका वीडियो।
और अपडेट तो मैं आप लोग के साथ शेयर करते ही रहती हूँ अपने गार्डन का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने ये तीन, पाँच, लगभग छः प्लांट मेरे तैयार हैं। और देखिए इसको दो गमला मेरा खाली था, बड़ा साइज़ का है ये गमला, बारह इंच का है ये। तो इसी में मैं गुड़हल लगा दी एक में और एक में ये प्राइड ऑफ़ इंडिया को लगा दूँगी, क्योंकि इसके रूट्स भी काफ़ी नीचे तक जाते हैं और काफ़ी बड़ा प्लांट बनता है ये प्राइड ऑफ़ इंडिया, तो इसको भी बड़े पॉट की ज़रूरत होती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको भी मैंने लगा दिया, एक में प्राइड ऑफ़ इंडिया और एक में गुड़हल, हाइब्रिड गुड़हल। ये देखिए ये हाइब्रिड गुड़हल है और ये तीन प्लांट मेरे बच गए हैं, तो इनको मैं पॉली बैग में लगा दूँगी। ये चार प्लांट बचे हैं, चार प्लांट को मैं पॉली बैग में लगा देती हूँ। तो मैं इसको लगा के आपको दिखाती हूँ। सिंपल सा तरीका है। और ये जो आ, मिट्टी आप देख रहे हैं जो पॉट में भरा हुआ है, वो मेरा किचन वेस्ट से जो तैयार हुआ था वही मिट्टी है। आप लोग के साथ अभी दो चार दिन पहले वीडियो शेयर किया था, वही वाला मिट्टी मैंने गमले में भर दिया था और उसी में मैंने प्लांट लगा दिए। और ये पॉली बैग में भी वही वाला मिट्टी भरा हुआ है, थोड़ा सा रेत भी मैंने ऐड किया था और काफ़ी बढ़िया रूट्स आप देख रहे हैं, कितना बढ़िया रूट्स बना हुआ है इसमें। ये एक्जोरा का प्लांट बहुत खूबसूरत फूल आता है इसमें, वाइट एक्जोरा और ड्रॉप वाला। तो ये चार प्लांट मैंने पॉली बैग में लगा दिए और दो प्लांट मैंने पॉट में लगा दिए। तो कटिंग से आप फ्री का प्लांट ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स, और बिल्कुल लग ही जाता है। कोशिश करते रहना चाहिए, कहते हैं कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कभी ना कभी हमें सक्सेस ज़रूर मिलता है। शुरू शुरू में जब मैं गार्डनिंग करती थी तो मुझे भी काफ़ी निराशा होती थी जब मेरे प्लांट्स ग्रो नहीं होते थे। तो उसके बाद धीरे धीरे जब हमारा अनुभव बढ़ता जाता है तो बहुत इजीली हम अपने प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं, उनकी केयर कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर भी मैंने कटिंग अभी लगाई है, तीन चार दिन पहले हॉस्पिटल गई थी मैं, तो वहाँ से मैंने टिकोमा का प्लांट कटिंग करके ले आया था ब्रांच। और ये वो पर्पल वाला टिकोमा है, पर्पल कलर के फ्लावर आएँगे उसमें। यदि ये इसका कटिंग तैयार हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। तो यही शेयर करना था, मिलते हैं फिर। Happy gardening.